दिग्गज नेता रहे Kapil Sibbal ने कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया है। कांग्रेस के जी तेईस के प्रमुख बागी रहे सिब्बल ने बड़ी खामोशी के साथ कांग्रेस छोड़ दी। सिब्बल ने कांग्रेस छोड़ने का आज खुद ऐलान किया। सिब्बल ने तो गांधी परिवार को कांग्रेस से हटने और नए नेतृत्व का मार्ग प्रशस्त करने की मांग कर दी थी। उनके इस बयान के बाद अशोक गहलोत ने निशाना साधा था। अब सिब्बल ने कांग्रेस से अलग राह चुन ली है। हालाँकि, उन्होंने कहा कि 31 साल का कांग्रेस का साथ छोड़ना इतना आसान नहीं था। वह फ़िलहाल Samajwadi party के समर्थन से राज्यसभा जा रहे हैं। दीगर बात यह है कि उन्होंने औपचारिक तौर पर एसपी की सदस्यता नहीं ली है। गौरतलब है कि एसपी नेता आज़म खान ने हाल के दिनों में सिब्बल की जमकर तारीफ़ की थी। तभी से ये कयास लगने लगे थे कि पार्टी उन्हें राज्यसभा का टिकट दे सकती है। Kapil Sibbal ने आज लखनऊ में राज्यसभा उम्मीदवार का पर्चा भरने के बाद कहा कि उन्होंने 16 मई को कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा कि बतौर निर्दलीय वह Samajwadi party की मदद से एक बार फिर यूपी से राज्यसभा जा रहे हैं। सिब्बल ने कहा कि वह कांग्रेस के बारे में कुछ नहीं कहेंगे। उन्होंने कहा, मैंने इस्तीफा दे दिया है तो मेरे लिए कांग्रेस के बारे में कुछ कहना उचित नहीं होगा। कांग्रेस का तीस साल का साथ छोड़ना इतना आसान नहीं था। गौर करने वाली बात यह है कि सिब्बल ने औपचारिक तौर पर Samajwadi party का दामन नहीं थामा है। उन्होंने निर्दलीय पर्चा भरा है। एसपी के समर्थन से वह राज्यसभा जा रहे हैं। पर्चा भरने के बाद सिब्बल ने कहा, हम विपक्ष का गठबंधन बनाना चाहते हैं। सिब्बल ने कहा कि हम विपक्ष में रहकर मोदी सरकार का विरोध करेंगे। उन्होंने कहा कि 2024 चुनाव से पहले हम मोदी सरकार की कमियों और खामियों को जनता के बीच ले जाएँगे। हम जनता तक विपक्ष की बात पहुंचाएँगे। सिब्बल को हाल ही में राजस्थान के उदयपुर में आयोजित चिंतन शिविर में बुलाया गया था। लेकिन जी तेईस के बागी रहे सिब्बल वहाँ नहीं गए थे। तभी से कयास लगाए जा रहे थे कि वह पार्टी छोड़ सकते हैं। जी तेईस कांग्रेस के पार्टी नेताओं का एक समूह है। इन नेताओं ने पिछले साल पार्टी नेतृत्व और उसकी कार्यप्रणाली पर गंभीर सवाल उठाते हुए सोनिया गांधी को खत लिखा था। इन नेताओं ने जल्द से जल्द संगठन चुनाव कराने की मांग की थी। इसमें Kapil Sibbal, गुलाम नबी आज़ाद समेत कई बड़े दिग्गज कांग्रेसी नेता शामिल थे। उत्तर प्रदेश के लखनऊ से AWAKEN TODAY NEWS की रिपोर्ट।